Hello and welcome to YCZ CLASSES. आज हम पढ़ेंगे Types of pure substances. ठीक है, जैसे कि आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है what are the types of pure substances. बेटा लेक्चर को शुरू करने से पहले मैं आपको एक बार बताना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो अभी तक आपने मेरा चैनल जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। ठीक है, चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम हम आज के लेक्चर को शुरू करते हैं, Types of pure substances. तो बेटा आप अपनी कॉपी पे लिखिए pure substance, pure substance is of two types, one is called element और you can say elements and second one is compounds, या आप सिंपली बताएंगे कंपाउंड। तो एलिमेंट और कंपाउंड जो है ये दो टाइप्स हुआ करते हैं प्योर सब्सटेंसेस की। ठीक है, चलिए थोड़ा सा हम यहाँ से कुछ ब्रीफ ओवरव्यू जो है इसका पढ़ते हैं। On the basis of their chemical composition, बेटा on the basis of their chemical composition means substance की केमिकल कंपोजिशन के बेसिस पे जो सब्सटेंसेस होते हैं they are classified either as element और कंपाउंड। जैसे मैंने आपको बता दिया कि आप याद रखिए कि प्योर सब्सटेंस जो है वो दो तरह का होता है, एलिमेंट और कंपाउंड। तो एलिमेंट क्या है चलिए जानते हैं। देखिए Robert Boyle was the first scientist to use the term element in 1661। आपको याद रखना है कि रॉबर्ट बॉयल वाल नाम के साइंटिस्ट जो हैं वो 1661 में पहली बार जो है एलिमेंट जैसी टर्म को यूज़ करते हैं। ठीक है, उसके बाद एंटोनी लॉरेंट लेवाइजर जो है वो जिनका 1743 टू 94 तक का दौर है, a French chemist was the first to establish an experimentally useful definition of an element. तो अगर हम एंटोनी लेवाइजर की बात करेंगे जो कि एक फ्रेंच केमिस्ट हैं, वो क्या करते हैं सबसे पहले वाज द फर्स्ट, वो मतलब एक पहले साइंटिस्ट हैं जो क्या करते हैं एक्सपेरिमेंटली यूजफुल डेफिनेशन जो है वो एलिमेंट की प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, तो जिससे हम उसका डेफिनेशन जो है वो क्या लेते हैं, he that means Antoine Lavoisier defined an element as the basic form of matter that can not be broken down into simpler substances by chemical reactions. देखो बेटा आप अपनी कॉपी पे लिखेंगे according to Antoine Lavoisier an element is, तो आप एलिमेंट की डेफिनेशन यहाँ से लिखेंगे, an element is defined as the an element is defined, uh, defined as a basic form of matter that cannot be broken down into simpler substances by chemical reactions. ठीक है, जिसको आप बिल्कुल भी जो है वो ब्रेक डाउन नहीं कर सकते हो, ठीक है, सिंपलर सब्सटेंसेस में नहीं कर सकते हो किसी भी केमिकल रिएक्शन या केमिकल प्रोसेस के द्वारा, ठीक है, उसे हम एलिमेंट कहते हैं। Elements can be normally divided into metals, non metals and metalloids. देखिए ये तो हो गई एलिमेंट्स की टाइप्स आगे, लेकिन बेटा एक और डेफिनेशन अगर आपको ये थोड़ी सी कठिन लगती है तो आप ये याद रख लीजिए कि element may be defined as pure substance. Element is या may be defined as defined as the pure substance, ये एक pure substance होता है, ठीक है, which is made up of which is made up of only which is made up of only one kind of made up of only one kind of atoms, जो सिर्फ एक ही किस्म के एटम्स जो है से जो है वो बना हुआ होता है, ठीक है बेटा। तो ये एलिमेंट को आप इस तरह से भी बोल सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। टाइप्स ऑफ एलिमेंट्स की अगर हम बात करेंगे तो एलिमेंट्स आर, यहाँ से आप बताएंगे types, elements can be normally divided into, ठीक है, metals, non metals and metalloids, that means three types. What are metals? Let's know. Metals usually show some or all the following properties, ठीक है। देखो बेटा मेटल्स क्या होते हैं, आप देखिए यहाँ प्रॉपर्टीज़ की बात हो रही है, पहले आप ये बताइए कि मेटल्स की डेफिनेशन क्या आएगी। आप बताएंगे मेटल्स आर एलिमेंट्स, बिल्कुल ठीक है, मेटल्स तो एलिमेंट्स ही है, एलिमेंट्स की एक टाइप जो है वो मेटल है। तो आप इसकी डेफिनेशन जो है वो इस तरह से बताएंगे कि metals means the elements, the elements, the elements which are electropositive, which are electropositive in character or you can say nature, ठीक है, electropositive in character या electropositive in nature. What does this mean बेटा? इसका मतलब ये हो गया कि जो एलिमेंट्स जो हैं वो इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, लॉस करते हैं, ठीक है। Whenever they take part in chemical reaction they do the loss of electrons, कि वो इलेक्ट्रॉन्स का लॉस करते हैं, ठीक है। उनके अंदर जो है केमिकल रिएक्शंस के दौरान में इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो लॉस होते हैं। तो ऐसे एलिमेंट्स को हम मेटल्स कहते हैं। ऐसे एलिमेंट्स को क्या कहते हैं? मेटल्स कहते हैं। कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं बेसिक मेटल्स की जो आप इनकी डेफिनेशन में और याद रखेंगे, यानी वो है इनकी लश लस्चरसनेस, ठीक है नहीं, या जिसको आप बताएंगे लस्चर, ठीक है नहीं।
तो बताएँगे मेटल्स जो होते हैं ये they are lustrous in nature. What they are lustrous, they are lustrous in nature. Lustrous in nature means they have shiny appearance, ठीक है। इसका क्या मतलब है, इस लस्चर का मतलब क्या है कि इनका जो है शाइनी अपीयरेंस होता है मेटल्स जैसे एलिमेंट्स का, ठीक है बेटा। चलिए कुछ प्रॉपर्टीज़ जो है इनकी डेफिनेशन के बाद थोड़ी सी डिस्कस करते हैं, ठीक है। प्रॉपर्टीज़ ऑफ मेटल्स, आप अपनी कॉपी पे नेक्स्ट हेडिंग जो है वो प्रॉपर्टीज़ ऑफ मेटल्स डालेंगे। तो उनमें ये पहली प्रॉपर्टी है दे हैव अ लस्चर, या आप बता सकते हैं मेटल्स शो अ लस्चर, ठीक है। That means they have shiny appearance. They have silvery grey golden yellow colour, ठीक है। तो इनके कलर्स जो है वो सिल्वरी ग्रे या फिर गोल्डन येलो जो है वो कलर हो सकता है, ठीक है। They conduct heat and electricity, this is very important property. अगर आप एलिमेंट्स यानी जिन्हें जिन्हें हम मेटल्स कह रहे हैं, तो मेटल्स वाले एलिमेंट्स में बेटा एक ऐसी टेंडेंसी होती है कि अगर आप उनको हीट करते हो, अगर सपोज कीजिए कि आपके पास ये एक मेटल का शीट है, आप इसको यहाँ से जो है वो हीट करते हैं, तो थोड़ी देर के बाद आप देख, आपको देखने को मिलेगा कि हीट यहाँ से ट्रांसफ़र होकर जो है वो इस एंड तक भी आ गई होगी, ठीक है, जिसको हम बोलेंगे कि हीट का कंडक्ट होना मीन्स कि हीट जो है मेटल्स में एक एंड से जो है वो दूसरे एंड में ट्रांसफ़र होती है, ठीक है, पास होती है, उसी को हम बोलते हैं कंडक्ट होती है, ठीक है। उसके बाद आप बताएँगे अगर हीट के बजाय आप इसको इलेक्ट्रिसिटी देंगे, ठीक है, इलेक्ट्रिक करंट अगर आप इसको अप्लाई करेंगे तो इलेक्ट्रिसिटी का भी एक गुड कंडक्टर है, मतलब इससे इलेक्ट्रिसिटी जो है वो भी एक एंड से दूसरे एंड तक पास हो जाती है, ठीक है, या अपने आप से ये अलाउ करता है हीट को भी और इलेक्ट्रिक करंट को भी। होप कि ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। और वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है कि मेटल्स जो हैं वो कंडक्ट हीट भी करते हैं और इलेक्ट्रिसिटी भी करते हैं, okay. They are ductile, they are ductile in nature. Ductility property का मतलब हो गया, they are ductile in nature का मतलब हो गया बेटा जब हम इनको हैमर करते हैं, ठीक है, जब हम इनकी हैमरिंग करते हैं तो they can be drawn into thin thin wires, ठीक है। इनकी क्या होती है, थिन थिन जो है वो पतली पतली वायर्स जो है इनसे हम ड्रॉ कर सकते हैं। तो इस प्रॉपर्टी का नाम है डक्टिलिटी। और जो ये मेटल्स होते हैं बेटा ये डक्टाइल इन नेचर होते हैं, that means they can be drawn into thin wires, ठीक। उसके बाद आप बताएँगे they are malleable as well. Malleability property means ability of an element, that means metal specially, when they are hammered they can be drawn into thin sheets, कि हम आ, उनको थिन शीट्स में जो है वो कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो वो लेकिन आप कहाँ पे याद रखेंगे, मेलिएबिलिटी या मेलिएबल का मतलब, ठीक है, drawn into, drawn into thin sheets. लेकिन बेटा थिन शीट्स में आप तभी इनको ड्रॉ कर सकते हो जब हम इनको हैमर करते हैं, ठीक है।
हैमरिंग जब हम करते हैं। चलिए ये प्रॉपर्टी भी आपकी हो गई मेटल्स की कि मेटल्स जो होते हैं they are malleable, that means they can be hammered into thin sheets. Okay, next very important is they are sonorous, ठीक है, that means when, when we hit them, ठीक है नहीं, या when they, uh, they, when they are get striked by, uh, any, uh, hard, uh, you can say, uh, stick etcetera, they produce sound, they produce sound, they are sonorous in nature, they make a ringing sound when hit. जब ये किसी चीज़ के साथ टकराते हैं या फिर जैसे आप देखिए स्कूल्स के अंदर जो बेल हुआ करती है, ठीक है नहीं, जब उसे हम, ठीक है, अ, स्टिक के साथ बीट करते हैं तो वो प्रोड्यूस करती है एक रिंगिंग साउंड, ठीक है। तो मेटल्स जो होते हैं वो आपने याद रखना है कि they are sonorous in nature, that means they produce or make a ringing sound when hit. Okay, examples अगर हम बात करेंगे मेटल्स की, एग्जाम्पल्स में आपका गोल्ड आता है, सिल्वर है, कॉपर है, आयरन है, सोडियम है, पोटेशियम है, ठीक है, ये आपका क्या है, एग्जाम्पल्स हैं मेटल्स की। उसके बाद आपने बेटा याद रखना है कि याद रखिए कि सिर्फ मेटल मरकरी जो है ऐसा मेटल है, mercury is the only metal that is liquid at room temperature. बेटा मैंने रूम टेम्परेचर आपको बताया है क्या होता है। Room temperature is the temperature of 25 degree Celsius, इस रेंज का टेम्परेचर जो है वो रूम, रूम टेम्परेचर कहलाता है, ठीक है, जिसे हम केल्विन स्केल में कहते हैं। अगर हम 25 डिग्री में 273 ऐड करेंगे हमको 298 मिलेगा, लेकिन तब हम इसका यूनिट केल्विन बताएंगे, ठीक है। ये भी हमने पिछली वाले लेक्चर्स में जो है चैप्टर 1 में अच्छे से पढ़ा। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे कि मरकरी जो मेटल है ये एक सिर्फ वाहिद ऐसा मेटल है जो रूम टेम्परेचर पे लिक्विड होता है। बाकी मेटल्स की अगर हम जनरली बात करेंगे they are solid in nature, they are solid in nature, but except, except this mercury metal which is liquid at room temperature, ठीक है। होप कि ये चीज़ भी आपकी क्लियर हुई हो। उसके बाद, अ, अगर हम यहाँ पे बात करेंगे नॉन मेटल्स की, क्योंकि हमने एलिमेंट्स की जो बेटा टाइप्स कही, मेटल्स, नॉन मेटल्स और मेटलाइट्स, तो मेटल्स हमारा यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। अब हम नॉन मेटल्स की बात करते हैं। तो चलिए नॉन मेटल्स की डेफिनेशन हम सबसे पहले बताएंगे। Non metals means the elements, आप अपनी कॉपी पे लिखिए, the elements which are देखो बेटा, हमने मेटल्स के लिए कहा था which are electropositive. Electropositive मतलब which do loss of electron, जो इलेक्ट्रॉन्स को लॉस करते हैं केमिकल रिएक्शंस के दौरान, ठीक है। यहाँ पर बताएंगे आप the elements which are electronegative, which are electronegative in character बोलो या इन नेचर बोलो, ठीक है। जो इलेक्ट्रोनेगेटिव मतलब that is on, uh, that is in a chemical reaction they, uh, gain one or more electrons depending on situation, कि वो क्या करते हैं, गेन करते हैं, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स करते हैं, यानी एक या एक से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स, वो सिचुएशनली डिपेंड करता है रिएक्शन पे, लेकिन इलेक्ट्रॉन्स की गेनिंग जो है वो यहाँ पे होती है, इन एलिमेंट्स में होती है। तो जो एलिमेंट्स इलेक्ट्रॉन गेन करते हैं उन्हें हम इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स कहते हैं, और इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स को ही हम नॉन मेटल्स कहते हैं, ठीक। Non metals usually show some or all the property, all the following properties, that means they display variety of colours, ठीक, they are poor conductors of heat and electricity. देखो बेटा, हमने मेटल्स में कहा कि मेटल्स आर गुड कंडक्टर्स, लेकिन यहाँ पुअर कंडक्टर्स बोलो या बैड कंडक्टर्स बोलो, अगर आप यहाँ पर हीट, नॉन मेटल को अगर आप हीट करोगे ना, तो उसके एक एंड से अलग दूसरे एंड से तक जो है वो, दूसरे एंड तक जो है वो हीट ट्रांसफर नहीं होगी। या इसी तरह से अगर उस इलेक्ट्रिसिटी की आप बात करोगे, एक एंड से दूसरे एंड तक उसकी इलेक्ट्रिसिटी जो है वो, अ, पास नहीं होगी। हाँ, यहाँ पर एक एक्सेप्शन है, ठीक है, एक्सेप्ट यहाँ पर आप बताएंगे except graphite, except graphite, graphite के अलावा, ग्रेफाइट क्या है जी, ग्रेफाइट एक नॉन मेटल एलिमेंट का एलोट्रोप है, ठीक है, जो जिसे हम कार्बन, ये हमने पीछे पढ़ा, अ, ठीक है। तो कार्बन जो है, एलिमेंट कार्बन जो है, कार्बन के एलोट्रोप्स जो है, अ, वो होते हैं ग्रेफाइट, डायमंड और बकमिंस्टर फुलरीन। लेकिन उसमें जो है ग्रेफाइट में मैंने आपको, अ, बताया भी है चैप्टर वन में कि ग्रेफाइट जो है ये एक ऐसा, अ, नॉन मेटालिक एलिमेंट यानी कार्बन का एलोट्रोप है जो इलेक्ट्रिक करंट को क्या करता है, कंडक्ट करता है। क्यों, क्यों करता है कंडक्ट इलेक्ट्रिक करंट को? इस वजह से कि जो इसका स्ट्रक्चर होता है उसमें एक कार्बन जो है वो दूसरे तीन ही कार्बन के साथ जो है वो जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। जिसमें अगर हम कार्बन के वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन की बात करेंगे, कार्बन के वैलेंस शेल में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो यहाँ पर इसके बॉन्डिंग में out of the four electrons बेटा तीन ही इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में आते हैं, तो हर कार्बन से जो है एक इलेक्ट्रॉन फ्री रहता है। जैसे ही आप इस पे इलेक्ट्रिक करंट अप्लाई करते हैं, ठीक है, तो ये इलेक्ट्रिक करंट क्या कर देती है, इस पे ये फ्री इलेक्ट्रॉन जो हर कार्बन का होता है ये कैरियर बन जाता है, ये इस इलेक्ट्रिक करंट को जो है वो कैरी करता है, आगे आगे क्रिस्टल में ले जाता है, जिससे ये आपका जो ग्रेफाइट क्रिस्टल होता है वो कंडक्टिंग इन नेचर होता है। हालाँकि ये एक नॉन मेटल का एलोट्रोप है। नॉन मेटल्स के बारे में हमने पढ़ा कि दे आर पुअर कंडक्टर्स, लेकिन ये एक एक्सेप्शनल केस है यहाँ पर हमारे पास नॉन मेटल कार्बन का ग्रेफाइट फॉर्म जो कि कंडक्टिंग इन नेचर होता है। होप कि आपको ये चीज़ क्लियर हुई हो। ठीक है बेटा, चलिए आगे बढ़ते हैं। They are, you can say not lustrous. देखो हमने मेटल्स में कहा था कि metals are lustrous, lustrous means they are, they have shiny appearance, लेकिन non metals are not lustrous, they have no shiny appearance. ठीक है, उसके बाद सोनोरस आर मेलेबल। ठीक है, लेकिन यहाँ पर आप थोड़ा सा आ, बताना कि एक्सेप्ट ब्रोमीन बेटा, ठीक है, ब्रोमीन मेटल जो है, सॉरी मेटल नहीं नॉन मेटल जो है, ये थोड़ा सा, ठीक है, मेटल्स की तरह बिहेव करता है लस्चर में। ठीक है, तो इस वजह से आप यहाँ पर थोड़ा इसकी ये भी एक ये एक्सेप्शन याद रखना। अदरवाइज आप जनरली बताएँगे कि दे आर नॉट लस्चरस, ये कोई शाइनी अपीयरेंस नहीं रखते, नो ना नो सोनोरस कैरेक्टर। ठीक है, नहीं अगर आप इनको बीट करेंगे तो ये कोई रिंगिंग साउंड वगैरह जो है वो प्रोड्यूस नहीं करते हैं। ठीक है, are malleable, they are not lustrous, sonorous are malleable. ठीक है, तो मेलेबल डक्टाइल वगैरह की प्रॉपर्टी को भी ये शो नहीं कर सकते। ठीक है, और ये ब्रेक होते हैं। जैसे मान लीजिए कि अगर आप नॉन मेटल को जो है, ठीक है नहीं, अगर वो आपसे या आपके हाथ से गिर जाता है तो वो इजीली क्या हो सकता है, ब्रेक हो सकता है। ठीक है, ब्रेकेबल प्रॉपर्टी को वो शो करता है। ठीक है, दे आर नॉट लस्चरस बताया आपने, ना ही वो लस्चरस, ना ही वो सोनोरस, ना ही वो मेलेबल, यानी थिन शीट्स वगैरह में भी आप उसे ड्रॉ नहीं कर सकते हो। एग्जाम्पल्स क्या हैं इसकी? Examples of non metals are hydrogen हो गया, लेकिन हाइड्रोजन में आपको थोड़ा सा एक चीज़ याद रखना है, hydrogen is not a metal. <clears throat> हम इसको नॉन मेटल में पहली चीज़ बता रहे हैं, तो हाइड्रोजन नॉन मेटल ही है बेटा, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन ये मेटल्स की तरह भी जनरली बिहेव करता है। यानी मेटल्स क्या होते हैं, इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं, तो हाइड्रोजन का आप मैक्सिमम रिएक्शंस देखेंगे तो जिसमें हाइड्रोजन आपको लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन करते हुए नजर आएगा, तो फिर हम इसको मेटल ही कहने चाहिए थे, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट मेटल नहीं है, बल्कि ये मेटल्स की तरह जो है वो बिहेव करता है। ठीक है, समझ आ रही है आपको बात? तो लेकिन है ये ए, क्या, नॉन मेटल। ठीक है, क्यों? <clears throat> जब आप देखेंगे कि जब हम इसको मेटल्स के साथ में रिएक्ट करते हैं, मेटल्स के साथ जब हम इसका रिएक्शन लेते हैं, तो तब हाइड्रोजन जो है बजाय लॉस के गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन करता है। क्या करता है? गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स करता है। ठीक है, तो जहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिव कैरेक्टर इसका हो जाता है, जिसके कारण ये क्या रहता है, नॉन मेटल इन नेचर रहता है। ठीक है, तो इसके एग्जाम्पल्स भी हमने बताई, या फिर ऑक्सीजन हो गया, या फिर आयोडीन हो गया, या कार्बन जैसे कोल हो गया, कोक हो गया, ठीक है, या फिर ब्रोमीन है बेटा, क्लोरीन है वगैरह वगैरह। ठीक है, these are all examples of you can say non metals. Some element, अब now we will proceed towards the metalloids. थोड़ा सा मेटलाइड्स की ओर जाते हैं, थर्ड टाइप्स जो एलिमेंट्स की है उसको देखते हैं थोड़ा सा। तो यहाँ पे आप बताएँगे, देखिए इसका डेफिनेशन आप अपनी कॉपी पे लिख लीजिए। The elements, the elements Okay, the elements whose properties, whose properties, the elements whose properties are intermediate, intermediate का मतलब हो गया, ठीक है, दरमियान नेचर की, whose properties are intermediate between those of, between those of metals and non-metals, between those of metals and non-metals. Okay, hope कि ये चीज़ आपकी क्लियर हुई हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। Some elements have intermediate properties between those of metals and non metals, उन्हीं को तो हमने मेटलाइट बताया, ठीक है, they are called metalloids. Okay, examples क्या है इसकी, बोरोन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, ठीक है, एर्सेनिक, ठीक है, अगर और आपको एग्जांपल लिखनी है एर्सेनिक है, एंटीमनी है, एटसेट्रा, ठीक है बेटा, ये क्या है, these are the examples of non metals. तो आज के लेक्चर में बेटा हम इतना ही पढ़ेंगे, जिसमें आप, अ, थोड़ा सा याद रखेंगे कि आज के लेक्चर में हमने Types of pure substance पढ़ा, जिसमें एलिमेंट और कंपाउंड हुआ करते हैं प्योर सब्सटेंसेस की टाइप्स, और उसमें जो है हमने आज के लेक्चर में pure substance एलिमेंट, अ, को जो है स्टडी किया। तो बेटा आज के लेक्चर में इतना ही, होप कि आपको पूरा लेक्चर समझ में आया हो, और अगर आप, आप मेरे चैनल पे नए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो आज के लेक्चर में इतना ही। Good bye, take care, stay fit and stay safe.